बरेली में नवागत जिलाधिकारी रविंद्र कुमार ने आज चार्ट सम्हा लिया है चार्ट जेलने के बाद उन्होंने कलेक्टेट परिसर में मौजूद कई विभागों का निरिक्षण किया निरिक्षर करने के बाद जिलादिकारी बरेली ने विभाग की फ्यर्मचारियों को आवशक निर्देश दिये, साथी अधिकारियों से शासन इस्तर पर जिले की इस्थिती के बारे में पूश्टाच की। इस वरान मीडिया से मखातिब होते हुए उन्होंने कहा कि जिले की कानून व्यवस्ता को चुस्त दुरुस्त रखने पर उनका फोकस रहेगा और कोशिश रहेगी कि जन्मानस की शिकायतों को प्रात्मिक्ता से निप्टाया जाए सरकार की यह भी प्रात्मिक्ता है कि जो आम जन्मानस है उसकी शिकायतों का प्रभावी तरीके से उनकी सटिस्फेक्शन की अनुसार जो भी नियमत हो उसका निश्तारन हमारी भी प्रात्मिक्ता रहेगी कानून ब्यवस्था मुस्ताइद रहे मानियम मुक्वंत्री जी की प्रात्मिक्ता है मैं भी भरपूर कोशिस करूँगा कि यहां अमन्चैन बरकरार रहे साथ ही साथ मैं यह देखता हूँ कि किसी छेतर में जाने पर वहां की पुरानी कोई समस्या है क्या जैसे सरकार ने मुझे बुन्देल खंड के जहांसी में काम करने का अवसर दिया वहां पानी की समस्या थी हमने वहां पर कारी किया या मैं यह देखता हूँ कि वहां पर कोई ऐसे रिसोर्सेज हैं जिसका की बेहतर तरीके से यूज कर वहां विकास किया जा सके जिससे वहां के लोगों का जीवन अस्तर अच्छा हो लास्ट जिले में जमीन सस्ती थी वहां पे रानिपूर हैंड लूम था उस पे काड़ किया गया यहां भी मैं एक्स्प्लोर करूँगा कि कुछ ऐसी चीज़ें अगर मिलती हैं उस पे काड़ करूँगा ताकि यहां के जन मानस का जीवन अस्तर उचा हो विकास की रफ्तार तेज हो और जो सरकार की मंसा है वो पुरी हो हमारा पूरा फोकस जो सरकार का फोकस है वही हमारा फोकस है हमारी अपनी कोई बैक्तिकत कोई हमारा यहां लक्ष नहीं है जो भी लक्ष है वो सरकार के लक्ष से जुरा हुआ है यहां की जो आम जनता है उसके लक्ष से जुरा हुआ है डेली इंसाइडर के लिए बरेली से अशोग गुपता की रिपोर्ट यूपी और देश दुनिया की तमाम ताजातरीन ख़बरों के लिए गूगल प्ले स्टोर से आज ही डाउनलोड करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज जैप डेली इंसाइडर